दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana के अंदर इस समय माहौल का पूरी तरह चुनावमयी है। चारों तरफ चुनावी बेला है, चाहे वो कोई भी राजनीतिक दल हो, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी है जिसको कि तीसरी बार सत्ता में आने की लालसा है, तीसरी बार सत्ता में आने की उम्मीद है, तीसरी बार सत्ता में आने के लिए प्रयासरत है, चाहे फिर वो congress है जिसको लगता है कि दो बार का सूखा जो हो चुका उसे कैसे ख़त्म किया जाए, चाहे वो इंडियन नेशनल लोकदल हैं अभय सिंह चौटाला जो बसपा से गठबंधन कर अपने राजनीतिक वनवास को ख़त्म करने की, दो दशक का राजनीतिक वनवास को ख़त्म करने की जुगत में है। लेकिन इन सब के बीच दोस्तों राजनीति के अंदर बाजी वो मारता है, पुरानी कहावत है जो पहले मारता है वो जीतता है, और भारतीय जनता पार्टी कुछ इसी अंदाज में आजकल लगी हुई है। कल यानी कि शनिवार को भारतीय जनता पार्टी की जो रोहतक में इनका कार्यालय है, haryana का कार्यालय, उसके अंदर देर रात तक बैठकों के दौर चलते रहे। भाजपा के प्रदेश प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान भी वहां थे और चुनाव प्रभारी सतीश पूनिया भी वहां पर मौजूद थे। यानी कि सतीश पूनिया भाजपा के प्रभारी हैं आजकल और धर्मेंद्र प्रधान जो केंद्रीय मंत्री हैं, केंद्रीय शिक्षा मंत्री, जो haryana के चुनाव प्रभारी हैं, विप्लव कुमार देव भी वहाँ पर थे और भाजपा के तमाम नेता, प्रदेश अध्यक्ष बड़ौली भी वहाँ पर थे, तमाम नेता थे। और चर्चा इस बात की कि किस प्रकार से तीसरी बार haryana के अंदर सत्ता में आया जाए। और इस सब को लेकर के भाजपा का जो प्रदेश नेतृत्व है, जो केंद्रीय नेतृत्व है, वो लगातार रणनीति बना रहा है। और इस रणनीति के अंदर कौन से नेता को कहाँ फिट करना है, कौन सा नेता अनफिट साबित हुआ, किसको कहाँ देना है, किसको कहाँ लेना है, किसके लिए क्या भूमिका रहेगी, क्योंकि चुनाव के अंदर हर नेता और कार्यकर्ता की अपनी भूमिका हुआ करती है। और भारतीय जनता पार्टी के लोग तो खासकर इस पर कुछ ज़्यादा ही मेहनत करते हैं, इस पर ज़्यादा ही होमवर्क हुआ करता है। और इस होमवर्क का ही अंदाज था जो कल देर रात यानी कि लगभग 11-12 बजे तक वो बैठकों के दौर चलते रहे। तमाम नेता उस बैठक में मौजूद रहे और मंथन में भारतीय जनता पार्टी ने haryana के चुनाव के लिए दो कमेटियों का गठन कर दिया। इन कमेटियों में किसको क्या मिला, किसको क्या नहीं मिला, कौन ऊपर गया, किसको लगता है कि किसके पर कटे, किसके लिए कौन सा आगे फील गुड होगा, इस पर चर्चा करूं उससे पहले मैं आपको सारे वो नाम बताता हूं जिनको किन कमेटियों में लिया गया है। एक चुनाव समिति बनी है, यानी कि जो चुनाव के कार्यक्रम तय करेगी, चुनाव के जो प्रोग्राम्स होंगे उनको तय करेगी, और दूसरी बनी है चुनाव प्रबंधन समिति जिसके जिम्मे सारा प्रबंधन होगा। मैं पहले आपको नाम बताता हूं और एक नाम और बता दूं, एक नाम कॉमन है इन दोनों समितियों के अंदर, आपको उसके मायने क्या है वो सब कुछ बताऊंगा। वो नाम है कुलदीप बिश्नोई का। चौधरी भजन लाल के बेटे जो haryana के पूर्व मुख्यमंत्री रहे और हिसार के बड़े नेता कुलदीप बिश्नोई का नाम दोनों कमेटियों में है। एक कमेटी में तो वो सह संयोजक हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं उनके नाम ही बताता चलूं कि कौन-कौन से नाम हैं। तो जिनको प्रदेश चुनाव समिति में लिया गया है वो है मोहनलाल बड़ौली, इसके प्रदेश अध्यक्ष रहेंगे यानी कि संयोजक। इनके साथ में मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी, केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टर, राव इंद्रजीत सिंह और कृष्णपाल गुर्जर, भाजपा के संसदीय बोर्ड की सदस्य पूर्व सांसद सुधा यादव, पूर्व मंत्री रामविलास शर्मा, राष्ट्रीय सचिव ओपी धनखड़, विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता, haryana के वित्त मंत्री जेपी दलाल, भिवानी महेंद्रगढ़ के सांसद चौधरी धर्मवीर सिंह, पूर्व सांसद कुलदीप बिश्नोई, राज्यसभा के सदस्य रामचंद्र जांगड़ा, रोहतक से चुनाव हारने वाले नेता अरविंद शर्मा पूर्व सांसद, पूर्व सांसद सुनीता दुग्गल, प्रदेश संगठन महामंत्री फणींद्र नाथ शर्मा, प्रदेश महामंत्री कृष्ण बेदी, महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष उषा प्रियदर्शी और एससी मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष सत्यप्रकाश जरावता। ये है प्रदेश की चुनाव समिति में। और जिन लोगों को प्रदेश की चुनाव प्रबंधन समिति में लिया गया है उसमें मोहनलाल बड़ौली अध्यक्ष हैं, कुलदीप बिश्नोई उसके संयोजक हैं, कृष्ण पवार और वेदपाल एडवोकेट, कृष्ण पंवार जो सांसद हैं, राज्यसभा सदस्य हैं, haryana सरकार के पूर्व वजीर, वो और वेदपाल एडवोकेट जो पहले पार्टी के महामंत्री थे, इन दोनों को बनाया गया है सह संयोजक। बाकी जो सदस्य हैं वो ओम प्रकाश धनखड़ हैं, सुनीता दुग्गल हैं, विपुल गोयल हैं, कृष्णमूर्ति हुड्डा हैं, जवाहर यादव हैं, अजय बंसल, संदीप जोशी, जीएल शर्मा, सुनीता दांगी, रेणु डाबला, कैप्टन भूपेंद्र, कैप्टन भूपेंद्र हिसार के पूर्व जिलाध्यक्ष हैं, उषा प्रियदर्शी महिला अध्यक्ष, अरविंद यादव, मानस डेका, वरिंद्र गर्ग, मेयर मदन चौहान, मदन गोयल, उमेश शर्मा, नागेंद्र शर्मा, प्रवीण जैन, राजीव जेटली, अरुण यादव, आदित्य चावला, सुनील राव, मनोज शर्मा, संचित नांदल, डॉक्टर बलवान और कर्नल राजेंद्र सुहाग, ये सब लोग इसके अंदर लिए गए हैं। अगर आप सिलसिलेवार नामों पर चर्चा करें तो एक नाम जो नहीं लिया गया वो नाम है अनिल विज का। अनिल विज गब्बर, सूबे की सरकार के पूर्व गृह मंत्री, अंबाला कैंट के विधायक, छह बार के विधायक, भारतीय जनता पार्टी के बहुत वजनदार और कद्दावर नेता, लेकिन अनिल विज को इस समिति में नहीं लिया गया। क्यों नहीं लिया गया? अनिल विज को ना लेने के पीछे क्या संदेश है, क्या कारण है? क्या अनिल विज सक्रिय राजनीति से उनको धीरे-धीरे रिटायरमेंट की तरफ भेजा जा रहा है? क्या अनिल विज का नंबर जो राज्यसभा की सीट खाली हुई है उस पर लिया जा सकता है? और या फिर क्या अनिल विज के लिए पार्टी ने कोई और जिम्मेदारी तय की है? आप मान करके चलें कि haryana की राजनीति के अंदर अनिल विज का ठीक-ठाक कद है, अच्छा वजूद है, लेकिन उनका नाम ना लिया जाना चौंकाता है। जो चौंकाने वाले नाम हैं जो नहीं लिए गए, उनके अंदर एक नाम है किरण चौधरी का।
किरण चौधरी तोशाम की विधायक है, congress छोड़कर लोकसभा चुनाव के बाद वो भाजपा में आई, भाजपा को ताकत दी। जब किरण चौधरी आई तो उनका खैर मकदम बड़े अच्छे से हुआ, अमित शाह से, जेपी नड्डा से, सब लोगों से उनकी मुलाकात हुई। लगा कि किरण चौधरी को बड़ा वजन मिलेगा, लेकिन ना किरण चौधरी का नाम है ना श्रुति चौधरी का नाम है। किरण चौधरी के लिए पार्टी ने क्या भूमिका तय की है? क्या किरण चौधरी को राज्यसभा में भेजा जाएगा? किरण चौधरी के आने से मैं आपको बताऊं तो जो भिवानी महेंद्रगढ़ के सांसद हैं चौधरी धर्मवीर सिंह, वो नाराज हुए थे। जब किरण चौधरी की भारतीय जनता पार्टी में एंट्री हुई तो चौधरी धर्मवीर ने सोशल मीडिया पोस्ट लिखा एक्स पर कि आखिरी चुनाव था, अब चुनावी राजनीति से दूर रहने की कोशिश करूंगा, चुनावी राजनीति से दूर जाऊंगा। मतलब ये संदेश था साफ भारतीय जनता पार्टी आला कमान को कि आपने मेरी अनदेखी की है। किरण चौधरी के लिए जाने से नाराज़ थे, इसका मतलब आप ये कह सकते हैं। और वैसे भी अगर माने तो किरण चौधरी यानी कि चौधरी बंसीलाल की पुत्रवधू, चौधरी बंसीलाल परिवार और चौधरी धर्मवीर जो भिवानी महेंद्रगढ़ के हैट्रिक सांसद हैं, तीसरी बार के सांसद, इन दोनों परिवार को बीच टसल्स पुरानी है। उन्नीस सौ सत्तासी में चौधरी धर्मवीर ने पहली बार चौधरी बंसीलाल को चुनाव में हराया था तोशाम के चुनाव में। हालांकि वो चुनाव बाद में कोर्ट में गया और कोर्ट में जाने के बाद में धर्मवीर के चुनाव को अवैध कर दिया गया, असंवैधानिक दे दिया गया, लेकिन तब तक धर्मवीर स्थापित हो गए थे राजनीति में और उनको चौधरी बंसीलाल को पहली बार हराने का ठप्पा तो उनके साथ जुड़ गया था। अब किरण चौधरी और श्रुति चौधरी के आने के बाद में चौधरी धर्मवीर की जो राजनीतिक सेहत कुछ नाजा कुछ नासाज हुई थी, उसको ऑक्सीजन दे दिया भारतीय जनता पार्टी ने और उस चुनाव समिति के अंदर उनको शामिल किया गया है। मैं आपको यहाँ यही बताता चलूँ कि चौधरी धर्मवीर अपने बेटे मोहित के लिए टिकट भी चाहते हैं तोशाम से। चर्चा भी है कि बात बन सकती है, किसी अगले वीडियो में आपसे बात करूंगा। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि अनिल विज को नहीं लिया गया, उसके क्या कारण है, किरण चौधरी को क्यों नहीं लिया गया और किरण चौधरी के स्थान पर चौधरी धर्मवीर को लिया गया, ये मैंने आपको बता दिया कि चौधरी धर्मवीर की नाराज़गी शायद जो हुई थी उसको ठीक करने के लिए और किरण चौधरी के लिए पार्टी क्या भूमिका तय कर सकती है, ये आगे तय होगा। क्या उनको राज्यसभा भेजा जाएगा या फिर केवल विधानसभा चुनाव तक सीमित रखा जाएगा, उनकी भूमिका जो होगी आपसे चर्चा करेंगे। अगला जो नाम जो इसके अंदर लिया गया वो कैप्टन अभिमन्यु का है। कैप्टन अभिमन्यु haryana के पूर्व वित्त मंत्री, मनोहर पार्ट वन की सरकार के मंत्री, भारतीय जनता पार्टी के अंदर असरदार वजनदार नेता हैं। अभी हाल ही में जो चुनाव हुआ था त्रिपुरा का विधानसभा चुनाव में त्रिपुरा के वो प्रभारी थे और इधर त्रिपुरा में सरकार बन गई और इधर आते हैं अगर तो haryana के अंदर चौधरी रंजीत सिंह चौटाला कैंडिडेट थे। चौधरी रंजीत सिंह चौटाला को भारतीय जनता पार्टी ने हिसार से अपना कैंडिडेट बनाया था।
तो रंजीत सिंह चौटाला हिसार से लोकसभा का चुनाव हार गए और रंजीत सिंह चौटाला ने चुनाव हारने के बाद में जो बात चली और चुनाव के दौरान में भी जो बात चली, वो शिकायत भेजी गई और उस शिकायत के अंदर शिकायत की गई कुलदीप बिश्नोई की भी और कैप्टन अभिमन्यु की भी। तो कैप्टन अभिमन्यु को भी चुनाव प्रबंधन समिति में लिया गया है। कल जो बैठक हो रही थी भारतीय जनता पार्टी की रोहतक में, उस बैठक में भी कैप्टन अभिमन्यु मौजूद थे और कैप्टन अभिमन्यु उस कमेटी के अंदर भी नज़दीक तक हैं जहां पर कि प्रत्याशियों का चयन होना है, यानी कि कैप्टन अभिमन्यु को पूरा वजन मिला है। आप माने तो रंजीत सिंह चौटाला ने शिकायत की, जिन नेताओं की शिकायत की उनमें एक नेता कैप्टन अभिमन्यु, उनको एडजस्ट कर दिया और दूसरी शिकायत की उन्होंने कुलदीप बिश्नोई की कि कुलदीप बिश्नोई और उनके समर्थक रणधीर पनिहार, इन लोगों ने उनके लिए काम नहीं किया। आदमपुर में चुनाव हारने की वजह भी गिनवाई होगी, लेकिन कुलदीप बिश्नोई को दोहरी जिम्मेदारी मिली है। वो चुनाव समिति के मेंबर हैं और चुनाव प्रबंधन समिति के haryana के संयोजक। आप माने चुनाव प्रबंधन समिति का बड़ा किरदार, बड़ा रोल रहेगा। कौन नेता के का दौरा हो, चुनाव प्रबंधन कैसे किया जाए, किसको कहाँ ड्यूटी लगाई जाए, किसकी कहाँ ड्यूटी रहे, कौन कैंडिडेट हो, इन सब पर निगाह रहेगी। और उस समिति के अंदर लिया गया है संयोजक के तौर पर कुलदीप बिश्नोई को। और जो चुनाव के लिए प्रत्याशियों का और तमाम जो चयन की बात चलेंगी, जो महत्वपूर्ण बैठकें हुआ करेंगी चुनाव समिति की, जिसके अंदर तीनों केंद्रीय मंत्री भी हैं, मुख्यमंत्री भी हैं, उस कमेटी के अंदर भी लिया गया है कुलदीप बिश्नोई को। इधर रंजीत सिंह चौटाला जो लगातार प्रभावशाली साबित हो रहे थे भारतीय जनता पार्टी के अंदर, बिजली मंत्री रहे और आजकल बिना विधायक होते हुए बिजली मंत्री हैं, पावर मिनिस्टर, उनकी पावर कम नहीं हुई। लोकसभा का टिकट मिला, चुनाव भी हार गए, फिर भी पावर कम नहीं हुई, लेकिन अब इन दोनों समितियों में उनका नंबर नहीं आया। मतलब मान लें कि इन समितियों के अंदर रंजीत सिंह चौटाला ने जिन नेताओं की शिकायत की वो नेता तो अहम रोल पा गए, लेकिन रंजीत सिंह चौटाला जी देखते रह गए। और एक चीज़ और आप मान लें कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो तीनों लालों के परिवार समाये हैं, चौधरी भजन लाल के परिवार से कुलदीप बिश्नोई, चौधरी बंसी लाल के परिवार से किरण चौधरी और चौधरी देवी लाल के परिवार से रंजीत चौटाला, तो इस तीनों परिवारों के अंदर अगर तवज्जो महत्वपूर्ण मिली तो फिर चौधरी भजन लाल के परिवार को और कुलदीप बिश्नोई को मिली। एक बात आपको साथ साथ और जोड़ते चले यहाँ पर, अभी कुलदीप बिश्नोई भारतीय जनता पार्टी में जब आए तो उस समय वो विधायक थे congress के, आदमपुर से। विधायकी छोड़कर वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए, राष्ट्रीय कार्यकारिणी का मेंबर बनाया गया उनको, उनके बेटे को टिकट मिला आदमपुर से, वो चुनाव जीत गए, भाजपा का एक विधायक बढ़ गया।
कुलदीप बिश्नोई को बाद में लगाया गया haryana राजस्थान के चुनाव के लिए सह प्रभारी और वहाँ पर भी अच्छा रिजल्ट दिया, लेकिन कुल, कुलदीप बिश्नोई के भाजपा में अच्छे दिनों की उनको उम्मीद थी, वो पूरी नहीं हुई। अब लगता है जो उनको मेन लाइन में लाया गया है फिर से, प्रदेश चुनाव प्रबंधन समिति के संयोजक और चुनाव समिति के सदस्य के तौर पर, तो आप माने कुलदीप बिश्नोई का कद बड़ा है। इसके अंदर जो और नाम चौंकाने वाले हैं वो है सुनीता दुग्गल का। अशोक तंवर को टिकट मिला था सिरसा से लोकसभा का, सुनीता दुग्गल का टिकट काटा गया था। अशोक तंवर की भी कहीं ना कहीं दबी कुचली ये शिकायत थी कि सुनीता दुग्गल ने उनका साथ नहीं दिया। अशोक तंवर congress छोड़ने के बाद में तृणमूल congress और आम आदमी पार्टी की परिक्रमा लगाते हुए आए भारतीय जनता पार्टी में। बड़ी उम्मीदें थी कि उनको और क्या-क्या मिलेगा, लेकिन सांसद का टिकट तो मिला। अब आगे जो है जिनकी शिकायत हुई सुनीता दुग्गल जी की, सुनीता दुग्गल को ले लिया है उस समिति के अंदर जो haryana के विधानसभा चुनाव का संचालन करेगी। मैं आपको बताऊं तो सुनीता दुग्गल भी विधानसभा चुनाव लड़ने की दौड़ में हैं। उनको टिकट कहाँ से मिलता है? फतेहाबाद जिले की किसी सीट से मिलता है, सिरसा से मिलता है, या फिर उनको कहीं और एडजस्ट किया जाता है। चुनाव लड़ने के मूड में वो हैं। चुनाव वो 2014 का भी लड़ी थी विधानसभा का, जिसमें वो जीत नहीं पाई थी। 2019 में वो सांसद बन गई थी और 2024 में उनका नंबर लगा नहीं। अब उनको लिया गया है प्रदेश की चुनाव समिति के अंदर और इसके साथ साथ जो मैं आपको बता रहा हूँ वो चुनाव लड़ने के मूड में भी हैं विधानसभा का, यानी कि सुनीता दुग्गल को भी पूरी तवज्जो मिली है। इसके अंदर एक और नेता डॉक्टर अरविंद शर्मा, डॉक्टर अरविंद शर्मा आते हैं रोहतक से, 2019 में चुनाव जीते से सांसद का दीपेंद्र हुड्डा को हरा करके, लेकिन अब की बार रिकॉर्ड मतों से अंतर से चुनाव हारे, साढ़े तीन लाख वोट के आसपास। डॉक्टर अरविंद शर्मा ने अपना चुनाव हारने का नजला भाजपा के कई नेताओं पर गिराया। डॉक्टर अरविंद शर्मा की जो रोहतक के नेता हैं मनीष ग्रोवर, उनसे पटरी भी नहीं बैठती। आपको ध्यान होगा पिछले दिनों मनीष ग्रोवर ने ऐलान किया था विधानसभा चुनाव ना लड़ने का और 24 घंटे बाद बैक टू पवेलियन वापस, और फिर कहा नहीं चुनाव लड़ लूंगा भैया, कार्यकर्ताओं का बड़ा प्रेशर है। मनीष ग्रोवर भी बड़ी मेन स्ट्रीम में रहे हैं, लेकिन इस समिति में दोनों समितियों में से किसी में भी मनीष ग्रोवर का नाम नहीं है और डॉक्टर अरविंद शर्मा का नाम है। आप देखें तो ऐसे कई नाम हैं। राव इंद्रजीत सिंह का नाम समिति में है, लेकिन उनके मुकाबले अरविंद यादव का नाम भी है। अरविंद यादव जो है उनकी छत्तीस का आंकड़ा है राव इंद्रजीत सिंह के साथ में।
कृष्णपाल गुर्जर का नाम है प्रदेश की जो चुनाव समिति में, तो चुनाव प्रबंधन समिति में विपुल गोयल का नाम भी है। फरीदाबाद के पूर्व विधायक, haryana के पूर्व उद्योग मंत्री, उनका भी छत्तीस का आंकड़ा है। यानी कि भारतीय जनता पार्टी ने जो चुनाव समिति और चुनाव प्रबंधन समिति दोनों समितियों का जो गठन किया है, ये बहुत सारे संदेश दे रहा है। ये बता रहा है कि पार्टी के अंदर उन नेताओं को पूरी तवज्जो दी जाएगी जो हैट्रिक लगवाने में काम दे सकें। वैसे एक नाम इसके अंदर जो महत्वपूर्ण है, जिसका मैं आपसे जिक्र करना भूल गया, बता दूं, नवीन जिंदल। कुरुक्षेत्र के सांसद नवीन जिंदल का नाम दोनों कमेटियों में से किसी भी कमेटी में नहीं है। अब उनका नाम क्यों नहीं है, इस पर मंथन है। बाकी चारों सांसदों का नाम आ गया, तीनों केंद्रीय मंत्रियों का नाम आ गया, मनोहर लाल खट्टर का आ गया, कृष्णपाल गुर्जर का आ गया, राविंदरजीत सिंह का आ गया और चौधरी धर्मवीर का भी आ गया, लेकिन नवीन जिंदल का नाम नहीं है। नवीन जिंदल का परिवार हिसार विधानसभा की टिकट चाहता है, अपनी माताजी के लिए या किसी और को परिवार से लड़ाएं। हिसार विधानसभा पर उनकी नज़र है और हिसार विधानसभा से डॉक्टर कमल गुप्ता आजकल विधायक हैं, सूबे के सेहत मिनिस्टर। यानी कि इन सबको देखते हुए जो मैंने बहुत सारे नाम आपको बताए कि भारतीय जनता पार्टी की जो चुनाव समिति और चुनाव प्रबंधन समितियों का गठन हुआ, इसके कई सारे मायने हैं। एक मायना ये कि कुलदीप बिश्नोई को दोहरी जिम्मेदारी, दूसरी बात ये कि किरण चौधरी और श्रुति चौधरी को वजन ना मिलना, तीसरी बात ये कि अनिल विज को, मनीष ग्रोवर को कोई स्थान ना मिलना, चौथी बात ये कि रंजीत सिंह चौटाला के विरोध के बावजूद कैप्टन अभिमन्यु और कुलदीप बिश्नोई को तो स्थान मिलना, लेकिन रंजीत चौटाला को स्थान मिलना ना मिलना। पांचवी बात, अशोक तंवर की जो शिकायत रही होंगी सुनीता दुग्गल से, अशोक तंवर को कहीं एडजस्ट ना किया जाना दोनों कमेटियों में से, बल्कि सुनीता दुग्गल को प्रमुख कमेटी में लिया जाना, ये बहुत सारी बातें हैं। नवीन जिंदल को ना लिया जाना छठा पॉइंट। ये कई पॉइंट है जिनको आप लेकर के सोच सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी आखिर कौन सी रणनीति पर है और भारतीय जनता पार्टी की रणनीति चुनाव में कितनी कारगर साबित होगी। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या इन समितियों के गठन से भाजपा ने haryana के अंदर जो चुनाव होना है, जो नज़दीक चुनाव है, उसके लिए अपने जो मोहरे चेहरे फिट करने की बात है, क्या वो सारी मेहनत की जा रही है, सारी वो कार्रवाई, कागजी कार्रवाई की जा रही है? आपको क्या लगता है कि जो चुनाव होना है, जल्दी नज़दीक घोषित हो सकता है, उस चुनाव को लेकर के जो भाजपा की तैयारियां हैं, क्या उसको हैट्रिक तक ले जाएंगी? और आपको क्या लगता है कि haryana के अंदर भाजपा का चुनावी भविष्य क्या रहेगा? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।